Bawaseer आज के समय में एक सामान्य लेकिन गंभीर बीमारी बन चुकी है। Bawaseer के मरीजों को अत्यंत तकलीफों का सामना करना पड़ता है। कभी-कभी तो दर्द असहनीय बन जाता है। Bawaseer में मल त्याग करते समय खून निकलने और तेज दर्द की समस्या तो होती ही है, साथ ही इंसान को बैठने या लेटने में भी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इन सब का मूल कारण है गलत खान पान। चलिए आज बात करते हैं patanjali की दिव्य अर्शोग्रिट tablet की। patanjali ayurved ने लंबे रिसर्च के बाद इस Arshogrit tablet का निर्माण किया है। 28 जड़ी बूटियों से तैयार यह Arshogrit tablet न सिर्फ खूनी Bawaseer, बादी Bawaseer बल्कि Fistula फिशर के लिए अचूक दवा है। 60 टैबलेट का यह पैक एक सौ अस्सी रुपये का आता है। इसे आप अपने नज़दीकी patanjali स्टोर से ले सकते हैं। यह एक आयुर्वेदिक हर्बल दवा है जिसके निर्माण में अनेक जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है। मकोय, एलोवेरा, वायविडंग, धनिया, इंद्रायन, सौंफ, गोखरू, निशोथ, हरड़, देसी कपूर, धाय फूल, चव्य, सोंठ, दंती, मोचरस, बकायन, निमोली इत्यादि। patanjali रिसर्च इंस्टीट्यूट की टेस्टेड और वेरीफाइड Arshogrit tablet कैसी भी Bawaseer के लिए काफ़ी असरदार टैबलेट है। Arshogrit के कुछ मुख्य लाभ के बारे में बात करते हैं। इस टैबलेट के प्रयोग से सूजन कम करने में मदद मिलती है। इसमें मौजूद जड़ी बूटियों में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो मलाशय के आसपास की नसों, धमनियों की सूजन को कम करती है। इस दवा के सेवन से न सिर्फ एग्जिस्टिंग Bawaseer खत्म होता है बल्कि इस रोग को पनपने से भी यह दवा रोकती है। Arshogrit में मौजूद विभिन्न जड़ी बूटियां लैक्सेटिव प्रॉपर्टीज यानी रेचक के तौर पर काम करती हैं, कब्ज को दूर करती हैं। कब्ज एक मुख्य वजह होती है Bawaseer की। इस दवा के नियमित इस्तेमाल से हर तरह के Bawaseer से निपटने में मदद मिलती है। Fistula में पस के निर्माण को रोकती है। Bawaseer के दर्द, खुजलाहट, ब्लीडिंग, सूजन, यहाँ तक कि डैमेज टिश्यू को भी हील करती है। इस दवा का वैसे तो कोई साइड इफेक्ट नहीं है, फिर भी सेवन से पहले डॉक्टरी परामर्श ज़रूर लें।
डोज की बात करें तो दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट शाम में खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। कितने दिनों तक लेना है यह आपके रोग की स्थिति पर निर्भर करता है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं बिना वैद्य की सलाह के ना लें। सेवन के बाद कोई साइड इफेक्ट नजर आए तो तुरंत इस दवा का सेवन बंद कर दें। खाने पीने में परहेज ज़रूर करें। जंक फूड, फास्ट फूड, तेल मिर्च से बना खाना, मैदे से बनी चीज़ें ना लें। फाइबर युक्त सुपाच्य भोजन लें। तनाव से दूर रहें। नियमित योग व प्राणायाम करें, सैर करें। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो को लाइक व शेयर करें। अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। Thank you all for watching.